अगर आप Loan Apply करना चाहते हैं तो आज के वीडियो में आपको ऐसे एप्लीकेशंस की मैं बात कर रहा हूं। mpokket, यह एक ऐसा एप्लीकेशन है जिसमें घर बैठे ही आपको यह लोन देता है। तो आज के वीडियो में आपको mpokket के जरिए कैसे Loan Apply करना है, आज के वीडियो में आपको पूरा प्रोसेस बताऊंगा। तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा, स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताऊंगा कि कैसे घर बैठे mpokket के माध्यम से आप Loan Apply करके इंस्टेंट लेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
दोस्तों अगर आप चाहते हैं mpokket application से इंस्टेंट पर्सनल लोन लेना तो इजीली आप घर बैठे ले सकते हैं। सबसे पहले वीडियो को डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, इसी लिंक पर क्लिक करके इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा। डाउनलोड करने के बाद मैं आपको प्रोसेस बताऊंगा, इजीली आप घर बैठे लोन ले सकते हैं। कैसे लोन लेना है चलिए मैं आपको बताता हूं। सबसे पहले आपको वीडियो को डाउनलोड कर लेना है और डाउनलोड करने के बाद गेट स्टार्ट पे आपको सिंपल सा क्लिक करना है, सारे परमिशंस को एक्सेप्ट कर लेना है और फिर कंटिन्यू वाले बटन पर क्लिक कर लेना है। ठीक है, सारे टर्म्स एंड कंटिन्यू कर लेना है। फिर यहाँ पे मोबाइल नंबर डालना है आपको और यहाँ पे OTP डाल करके आपको यहाँ पे सबमिट कर देना है। यहाँ पे वेरीफाइड वाले बटन पे क्लिक कर लेना है, आपका वेरीफाइड हो जाएगा। अब वेरीफाइड करने के बाद यहाँ पे स्टेप्स 1 पे आपको क्या करना है, अपना यहाँ पे प्रोफाइल क्रिएट करना है। तो सबसे पहले आपको इस एप्लीकेशन के यहाँ पे स्टूडेंट है, यहाँ पे सैलरीड है, सेल्फ एम्प्लॉयड है, जो भी आप हैं यहाँ पे कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक कर लेना है। यहाँ पे कुछ जो भी आप होंगे, आप सैलरीड हैं, सेल्फ एम्प्लॉयड हैं, जो भी हैं आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे और सेलेक्ट करने के बाद कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक करना है। उसके बाद रेफरल कोड का आएगा तो इसको स्किप कर लेना है यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद अपना लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेना है, फिर कंटिन्यू कर लेना है। यहाँ पे फिर उसके बाद परमिशंस को यहाँ पे अलाउ कर लेना है, ठीक है, और उसे अलाउ वाले बटन पे क्लिक कर लेना। सारे परमिशंस को आपको अलाउ करना है। चूज your amount यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना। यहाँ पे आपको Loan Apply करने से पहले अपना KYC detail, अपना बेसिक डिटेल, एम्प्लॉय डिटेल्स और सेल्फी वीडियो आपको यहाँ पे अपलोड करना है। ये कुछ 5 स्टेप्स में है। अपना KYC details में जैसे आपको अपना आधार कार्ड नंबर डालना है, बेसिक डिटेल में कुछ आपसे बेसिक डिटेल, यहाँ पे एम्प्लॉय डिटेल्स में यहाँ पे सारे अपने प्रोफाइल को पूरा कंप्लीट कर लेना है और कंप्लीट करने के बाद ही आपको Loan Apply करना है। यहाँ पे दूसरे स्टेप्स में आपको KYC complete करना है, इस चीज़ का ध्यान रखना है। यहाँ पे KYC पे क्लिक करिए और अपना KYC यहाँ पे अपना यहाँ पे फ़ोटो आपको अपलोड कर लेना है और फिर सबमिट कर लेना है। फिर आधार नंबर डालिए, यहाँ पे आधार नंबर डालकर सेंड OTP पे आपको OTP डाल देना है, ठीक है। और OTP डालने के बाद यहाँ पे एक OTP आपके मोबाइल पे जाएगा, यहाँ पे OTP आपको डाल देना है, OTP आपको पूरा डाल देना है, ठीक है। और उसके बाद बेसिक डिटेल्स आपको यहाँ पे डालना है, अपना first name, last name, middle name, date of birth, यहाँ पे single marital status, qualification, father's name, आपका मदर्स नेम, सारे चीज़ डाल के नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक करना है। और यहाँ पे परमानेंट एड्रेस और करेंट एड्रेस डालना है, नेक्स्ट वाले बटन पे क्लिक कर देना है। और व्हाट्सएप पे आपका नंबर का नोटिफिकेशन चाहते हैं तो यस करेंगे, नहीं तो कोई नंबर डालने की नेक्स्ट पर क्लिक कर लेना है। थर्ड स्टेप में एम्प्लॉय डिटेल्स यहाँ पर अपना डालना है, तो कंपनी का नाम, ऑफिस का एड्रेस, अपना पिन कोड डाल के नेक्स्ट कर लेना है। उसके बाद अपना मंथली इनकम क्या है, अपना डेजिग्नेशन क्या है, डेट ऑफ ज्वाइनिंग क्या है, एम्प्लॉय प्रूफ में आपके प्रूफ में क्या पे स्लिप आप देना चाहते हैं जो भी आप दे सकते हैं। यहाँ पे ज्वाइनिंग लेटर, परमानेंट आईडी या रिप्रेजेंटेशन यहाँ पे अपलोड कर लेना है अपना, ठीक है। फोर्थ स्टेप में अपना बैंक अकाउंट का डिटेल डालना होता है, तो अपना बैंक अकाउंट जिसमें पैसे में आपको बैंक अकाउंट में पैसा चाहिए सारा डिटेल आपको डाल देना है। और फिर यहाँ पे नेक्स्ट और 3 महीने का आपका सैलरी जो आपके अकाउंट में जाता है वो आपको अकाउंट यहाँ पे अपलोड कर लेना है। बैंक स्टेटमेंट आपको करके और नेक्स्ट वाले बटन पे करना है। फिफ्थ इसमें रिकॉर्डिंग, एक वीडियो रिकॉर्डिंग करना है। यहाँ पे आपको एक वीडियो रिकॉर्डिंग करना है। सबमिट पर क्लिक करके एक आपको वीडियो रिकॉर्डिंग कर लेना है और फिर आपको सबमिट वाले बटन पे क्लिक कर लेना है। कुछ यहाँ पे फाइनल टेक आपको यहाँ पे आपको क्या करना था, यहाँ पे देखिए जब सारा चीज़ आप भर लेते हैं तो आपको कुछ समय के बाद आपको यहाँ पे फाइनल आपके मोबाइल के स्क्रीन पे ही यहाँ पे अमाउंट दिखाएगा कि आपको कितना अमाउंट मिलेगा। ये बैंक की तरफ से मिलता है। यहाँ पे आप इसको चाहते हैं अपने अकाउंट में ट्रांसफ़र करना तो ईजिली आप इसको क्लिक पर क्लिक करके आप इसको अपने अकाउंट में जो भी टेंडर लेना चाहते हैं रिक्वेस्ट लोन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे सारा चीज़ देख रहे हैं। रिक्वेस्ट लोन पे क्लिक करेंगे, ऑटोमेटिक आपको यहाँ पे सारा डिटेल आपका शो करेगा और ये लोन आपका ऑटोमेटिक सेट हो जाएगा और अपने बैंक अकाउंट में इसको इसलिए आप अपने ट्रांसफ़र कर सकते हैं जो आपका अकाउंट बनेगा। बस इस पर क्लिक करिए और ऑटोमेटिक आपके टर्म्स को एक्सेप्ट करिए और कंफर्म वाले बटन पर क्लिक करेंगे। ये पैसा आपके जो भी आपका पर्पस देना चाहते हैं लोन का, ये सारे टर्म्स को एक्सेप्ट करके I agree पे क्लिक करेंगे। ये देखिए व्यू कॉन्टैक्ट पे क्लिक करना है और एक आपको एग्रीमेंट को एग्री करना है। आपके मोबाइल पे एक OTP जाएगा, यहाँ पे कंफर्म के मोबाइल पे जैसे ट्रांसफ़र वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल पे ये पैसे को आपके बैंक अकाउंट में इजीली ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। तो mpokket के माध्यम से घर बैठे आप इजीली Loan Apply कर सकते हैं। आपको वीडियो समझ में आया तो आपके मन में कोई भी डाउट चाहे कोई भी क्वेरी होगा तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिएगा। और आपको वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।